हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग। Maurya Education में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि एज पर गवर्नमेंट कम्युनिकेशन आपको क्वेश्चन बैंक पूरी तरह से प्रोवाइड नहीं हो पाया है। यहाँ पर सिर्फ मरा-, सिर्फ और सिर्फ मराठी में अपलोड हो पाया है और इंग्लिश में भी कुछ पार्ट ही मिल पाए हैं, जिसको कि कन्वर्ट करने के लिए हम लोग काफ़ी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कन्वर्ट नहीं हो पा रहा है और गवर्नमेंट भी अभी तक इसको अपलोड नहीं की है। तो हम यहाँ पर आपको कुछ इंडिकेशन के माध्यम से कुछ आपको कोशिश कर रहे हैं समझाने और बताने की, जिससे कि आपका आंसर और डाउट क्लियर हो जाए और आप अपने बुक के हिसाब से पढ़ाई को भी कंटिन्यू रख सकें। तो इसका तो हमको पीडीएफ इंग्लिश में नहीं मिल पाया है स्टूडेंट्स, लेकिन हमने इसको इंटर-, इसको इंग्लिश में लिखकर समझने की कोशिश किया है और आपको समझाने की कोशिश किया है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और जो आपने पीडीएफ या प्रिंट आउट लिया है उसमें वहाँ पर टिक कर लीजिए और उससे अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखिए। कल हमने क्वेश्चन नंबर 62 तक कंप्लीट किया था फर्स्ट वीडियो में, जो कि इसको अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ हमारे चैनल पर विजिट करके वहाँ से देख लीजिए और आंसर को टिक कर लीजिए। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 63 पर, जो हमको दिया है शेजारीतील प्रयोगातात गुणधर्मामुळे पेन्सिल वालकेली भासते। मतलब यहाँ हमको क्या दिया है कि इन द गिवन एक्सपेरिमेंट, हमको एक देखिए यहाँ पर एक्सपेरिमेंट दिखाया गया है। आप देख रहे होंगे कि एक ग्लास में एक पेंसिल को दिखाया गया है। In the given experiment the pencil is appear to be broken because of, यहाँ से पेंसिल हमको क्या दिखाई दे रही है, दो पार्ट में दिखाई दे रहा है, लग रहा है बीच से टूटी हुई है। तो यहाँ किसकी वजह से हो रहा है हमको बताना है। तो यहाँ पर देखेंगे तो ऑप्शन दिया है प्रकाशाचे अपवर्तन, प्रकाशाचे अपस्करण, आंतरिक परावर्तन और प्रकाशाचे परावर्तन दिया है। तो यहाँ पर फर्स्ट जो पार्ट है हमारा प्रकाशाचे अपवर्तन, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट की वजह से क्या दिख रहा है, पेंसिल हमको यहाँ पर ब्रोकन दिख रही है। तो क्वेश्चन नंबर 63 का आंसर ए कंप्लीट हो जाएगा। 64 पर चलते हैं, खालील आकृति तीत आपाती कोण। यहाँ पर हमको देखिए क्या दिया है कि एक, एक यहाँ से लाइट आ रही है गिवन डायग्राम में, इंसिडेंट एंगल बन रहा है जो कि 40 डिग्री है। देन इमरजेंट एंगल, देखिए जो यहाँ पर बन रहा है एंगल, इन इंसिडेंट एंगल जो बन रहा है क्या है, 40 डिग्री है। तो यहाँ पर भी बनने वाला एंगल क्या होगा, जो नीचे हमारा इमर्जेंट एंगल बन रहा है ई पर, ये भी हमारा कितना होगा, 40 डिग्री होगा। तो 40 इज अ राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 64 का आंसर आपका आ जाएगा बी। 40 ऊपर बन रहा है तो 40 नीचे भी बनेगा। 65 पर चलते हैं। 65 में हमको क्या दिया, एक प्रकाश किरण काचेच्या चिपेच्या मतलब a light ray is making 40 degree angle with the surface of a glass slab, then its incident angle will be. देखिए बता रहा है कि जो नीचे इसका सरफेस पर एंगल बन रहा है 40 डिग्री, तो इंसिडेंट एंगल क्या होगा। तो देखिए जो इंसिडेंट एंगल बनता है वही सरफेस एंगल भी बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, इंसिडेंट एंगल 40 डिग्री हो जाएगा। तो 65 का भी आंसर हमारा 40 डिग्री होगा। 66 पर चलते हैं। We see the sun even before it emerges above the horizon, this is because of. तो ये किसके वजह से होता है स्टूडेंट्स, तो देखेंगे प्रकाशाचे अपवर्तन, जो कि हमको दिया है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो 66 का भी आंसर हमारा ए राइट है, इसको सेलेक्ट कर लीजिए। 67 is the unit of refractive index. Refractive index के लिए दिया है सीएम दिया है, मीटर दिया है, डिग्री दिया है। रिफ्रैक्टिव के लिए इंडेक्स यहाँ पर there is no unit of refractive index, यहाँ पर इससे मिलता हुआ कोई भी इंडेक्स नहीं दिया गया है। 68 पर चलते हैं। 68 दिया है N equal to is called the Snell's law. Snell's law क्या है? स्नेल्स लॉ है sin R upon sin I A, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका राइट है, S I N R upon S I N I. तो हमारा option A is a right option है, ठीक है। तो ए को आप करेक्ट कर दीजिए, आपका आंसर राइट हो जाएगा। 69 पर चलते हैं। 69 में दिया है सुरक्षा वाहकी। In traffic signal different coloured light are to be used. Traffic signal पर दिया गया है कि डिफरेंट कलर की लाइट यूज की जाती है। From these lights wavelength of red light is. Red light का वेवलेंथ क्या होता है, तो वेवलेंथ अगर हम रेड लाइट की बात करें तो देखिए 400, 500, 600, 700 दिया है, तो उसकी सबसे ज़्यादा होती है, कितना होता है, 700 होता है, ठीक है। 70 पर चलते हैं। हवेचा काचेचा संदर्भ असलेला अपवर्तनांक कितना है उसको हमको बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा आपका थ्री अपान टू, ठीक है। Option three upon two is a right answer हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर बी, ऑप्शन बी आपका राइट है। 71 पर चलते हैं। पदार्थ माध्यमात, the process of separation of light into its component colour while passing through a medium is called. जब कोई लाइट पास होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, इसको डिस्पर्सन ऑफ लाइट बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, डिस्पर्सन ऑफ लाइट। जैसे किसी कांच पे जो हमारा सेवन लाइट होता है, ठीक है, जैसे कि इंद्रधनुष का जो कलर बनता है उसको हम डिस्पर्सन ऑफ लाइट बोलते हैं। 72 पर चलते हैं। 72 light changes its direction when going from one transparent medium to another transparent, another transparent medium, this is called refraction of light. क्या होता है, इसको हम रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट बोलते हैं, ठीक है। 73 पर चलते हैं।
A ray of light gets refracted, a ray of light gets refracted while passing through a lens. जब कोई लेंस के थ्रू हम लाइट को पास कराते हैं तो क्या होता है, यहाँ वंस दिया है, ट्वाइस, थ्राइस, डजेंट रिफ्रैक्ट, तो यहाँ ट्वाइस होगा। 73 का ऑप्शन आपको क्या मिल जाएगा स्टूडेंट, 73 का आंसर मिल जाएगा आपको, यहाँ ट्वाइस आ जाएगा। 74 पर चलते हैं। 74 पर हमको क्या दिया है, the point inside a lens on the principal axis through which light rays pass without changing their path is called the of a lens. तो यहाँ आता है ऑप्टिकल सेंटर। यहाँ पर क्या आ जाएगा, ऑप्टिकल सेंटर, कर्वेचर नहीं आएगा यहाँ पर, ऑप्टिकल सेंटर, जो कि ऑप्शन बी आपका राइट होगा। ठीक है, प्रकाशीय केंद्र। ठीक है, 75 पर चलते हैं। If the position of object is blank है then the obtained image is virtual. If the position of object is then the obtained image is virtual. तो यहाँ होगा बिटवीन एफ वन एंड ओ। ठीक है, बिटवीन एफ वन एंड ओ, ये इसका राइट आंसर होगा। 76 पर चलते हैं। 76 पे हमको क्या दिया है, if an object is kept at two F one the image will be obtained at, तो एट टू एफ टू, यहाँ पर ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपका ऑप्शन क्या बनेगा, 76 में टू एफ टू वर बनेगा। ठीक है, 77, all distance parallel to the principal axis are measured from the, यहाँ ऑप्टिकल सेंटर आएगा। यहाँ पर भी क्या आएगा, ऑप्टिकल सेंटर आएगा। 77 का आंसर आपका ऑप्टिकल सेंटर आएगा, जो कि बी है, वक्रता केंद्र बोलते हैं। ठीक है, 78 पर चलते हैं। There is a small hole of changing diameter at the centre of the iris which is called the pupil. तो इसको हम क्या बोलते हैं, प्यूपिल, जो कि हमारा ऑप्शन डी राइट है। ठीक है, बाहुली बोलते हैं जिसको। ठीक है, 79, for a normal human eye the near point is at, देखिए नियर पॉइंट इज एट दिया है, इसका आएगा हमारा क्या आएगा, 2.5 दिया है, 2.1 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर। ठीक है, तो 25 centimetre is a right answer for a normal human eye, the near point is at 25 centimetre होता है। 80 पर चलते हैं। 80 हमको क्या दिया है, 80 दिया है lenses always form small and virtual image. जहाँ पर हमको क्या बनता है, lenses always form small and virtual image, ये होता है बाई कॉन्वे, बाई कॉन्केव होता है। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका राइट है, बाई कॉन्केव होगा।
आगे हम चलते हैं 81 पर। In the relaxed state the focal length of healthy eye is. देखिए इसका अगर एग्जैक्ट आंसर की बात करें तो 2.5 दिया है, 2.1 दिया है, 25 और 5 जो हमको पहले ऑप्शन दिया है वही यहाँ दिया है, तो इसका 2 होना चाहिए था, लेकिन बुक में तो 2 दिया है, यहाँ पर 2.1 दिया है, तो नियर अबाउट 2.1 को हम करेक्ट कर देंगे, क्योंकि 2 नहीं है तो 2.1 को हम राइट कर देंगे। 82 पर चलते हैं। For a particular length F equal to 0.5 on the basis of the information a student has to find out the type of the lens, what so what would be his answer. तो पावर इक्वल टू क्या होता है, power equal to plus two dioptre convex lens होगा। यहाँ क्या होगा, plus two dioptre convex lens, option A right हो जाएगा। तो 82 का आपका ऑप्शन ए राइट है। ठीक है, 33 पर चलते, 83 पर चलते हैं। In near sighedness, in near sightedness क्या दिया है, मायोपिया द आई, यहाँ can not see distance object clearly, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी जो हमको दिया है, ऑप्शन बी हमको दूरस दूरस्या वस्तु अस्पष्ट पड़े पाहु सकत नहीं, तो ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। 84 पर चलते हैं। 84 हमको क्या दिया है स्टूडेंट, 84 दिया है elongate, elongate so that the distance between the lens and the retina increase, hence the eye cannot see distance object. तो यहाँ पर आपका आ जाएगा आई बॉल, इसको हम क्या बोलते हैं, सेवन एटी फोर का आ जाएगा आपका आई बॉल, ठीक है, नेत्र गोल बोलते हैं जिसको, ठीक है। 85 पर चलते हैं। 85 हमको क्या दिया है, इन फार साइडनेस ये human eye can not see nearly near by object distinctly, तो यहाँ पर आ जाएगा can not see near by object distinctly, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। 85 का ऑप्शन सी राइट है, ठीक है, जो कि यहाँ पर क दिया है। 86 पर चलते हैं। 86 हमको दिया bifocal lenses are required to correct the defect, ठीक है, bifocal lenses are required to correct the defect, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका प्रेसबायोपिया आएगा, प्रेसबायोपिया आएगा, प्रेसबायोपिया, ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। 87 पर चलते हैं। One can get a times larger image of an object using compound microscope, तो यहाँ पर आ जाएगा, देखिए 5 10 20 60 दिया है, 20 इज अ राइट ऑप्शन हो जाएगा। 88 पर चलते हैं। हा कमी, ठीक है, 88 पर क्या दिया है, is the made of two convex Lens having smaller focal length, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा स्टूडेंट, कंपाउंड माइक्रोस्कोप आएगा। यहाँ पर सिंपल माइक्रोस्कोप दिया है, कंपाउंड दिया है, टेलीस्कोप दिया है, एस्ट्रोनॉमिकल दिया है, तो टेलीस्कोप एस्ट्रोनॉमिकल तो एक ही है, तो यहाँ आ जाएगा कंपाउंड माइक्रोस्कोप जो कि राइट आंसर हो जाएगा। अब हम चलते हैं चैप्टर नंबर एट के कुछ क्वेश्चन हमको दिए हैं मेटालर्जी के बारे में, तो मेटालर्जी के बारे में भी हम देख लेते हैं, ठीक है। Bronze, bronze is an alloy of and दिया है, ठीक है, ब्लैंक स्पेस एंड, तो कॉपर टिन दिया है, कॉपर जिंक दिया है, कॉपर आयरन है, कॉपर निकल है। तो यहाँ bronze is an alloy of copper and tin, ठीक है, ब्रोंज में कॉपर और टिन है, ठीक है। तो 89 का आपका ऑप्शन ए राइट है। 90 पर चलते हैं, it is an alloy made from iron, chromium and carbon, nickel, ठीक है। यहाँ पर क्या दिया है, निकल दिया हुआ है। 90 पर देखेंगे क्रोनियम लोखंड व निकल क्रोनियम यांचे, लेकिन यहाँ क्या है, कार्बन है, तो स्टेनलेस स्टील आएगा। इसका 90 का ऑप्शन क्या आएगा, स्टेनलेस स्टील, जो कि क पर दिया है, थर्ड ऑप्शन। 91 की बात करें, in which of the following is basic oxide, तो बेसिक ऑक्साइड होता है हमारा सी ओ टू नहीं है, K two O, K two is a right option है, एच टू ओ भी नहीं है, एस ओ टू भी नहीं है, ठीक। तो बी आपका राइट ऑप्शन आएगा किसका, 91 का आएगा। 92 पर चलते हैं, in electrolytic, in electrolytic reduction of alumina a set of dip dipped in the molten electrolyte works as anode. तो यहाँ पर ग्रेफाइट है, यहाँ पर क्या है, सल्फर, ग्रेफाइट, प्लेटिनियम दिया है, यहाँ पर आएगा आपका ग्रेफाइट। 92 का आंसर ग्रेफाइट है। 93 आयरन इज, आयरन क्या है, iron is less reactive than aluminium, aluminium से कम रिएक्टिव क्या होता है, आयरन होता है। तो आपका ऑप्शन डी राइट है 93 का। 94 पर चलते हैं। 94 में हमको क्या दिया है student, if element Z, Z N, F E, aluminium and C U are arrange in increasing order of their reactivity, then which of the following order is correct, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन ए आपका राइट है, जो कि आप बुक से भी चेक कर सकते हैं, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। 95 पर चलते हैं, a greenish layer forms on the surface of a copper and brass vessel due to corrosion. To prevent this damage which of the following method is to be used. इसको प्रोटेक्ट करने के लिए कौन सा मेथड हम यूज करते हैं, तो यहाँ पर हम टीनिंग का मेथड यूज करते हैं, ठीक है, टीनिंग करते हैं उसको। 96 the Wilfley table method is based, यहाँ पर आ जाएगा ग्रेविटेशन। 96 का ऑप्शन क्या है, ग्रेविटेशन आएगा। 97 aluminium oxide is amphoteric, amphoteric आ जाएगा, aluminium oxide is amphoteric, 97 का ऑप्शन है। 98 atomic number of aluminium is and its configuration is, देखिए यहाँ पर आ जाएगा, इसका आएगा atomic number of aluminium is 13 और इसका कॉन्फ़िगरेशन है 283, ठीक है, 283, फर्स्ट में 2, सेकेंड में 8 एंड लास्ट वाले में 3 आएगा। 99 molecular form formula of zinc blende is, तो यहाँ आ जाएगा Z N S, option B is a right option हो जाएगा आपका, ठीक है। तो इस तरह से आपका 99 कंप्लीट हुआ। अब हम चलते हैं 100 पर, अब हम चलते हैं 100 क्वेश्चन नंबर पर। मध्यम अभिक्रियाशील धातुचे निष्कर्षण, extraction of moderately reactive metal is done with method, कौन सा मेथड यूज होता है, roasting and calcination, roasting and calcination, option A आपका राइट है, ठीक है। भाजड़े व निष्पादन निस्तापन दिया है। 101 चांदीचे रक्षण झाल्यामुळे का काळ्या रंगाचा थर जमा होतो, due to corrosion of silver blackish layer of is formed, तो सिल्वर सल्फाइड बोलते हैं इसको, हम क्या बोलते हैं, silver sulphide. To prevent corrosion of iron और स्टील मेथड इज यूज, तो इसको हम गैल्वेनाइजिंग करते हैं, इसको हम क्या करते हैं, गैल्वेनाइजिंग मेथड यूज होता है। 103 पर चलते हैं। Aqua regia is freshly prepared by mixing concentrated hydrochloric acid and acid, तो उसके साथ कौन सी एसिड मिलाते हैं, उसके साथ आएगा आपका नाइट्रिक एसिड आता है, उसके साथ आपका नाइट्रिक अम्ल दिया है जो कि ऑप्शन बी है यहाँ पर। 103। 104 पर चलते हैं। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। A sound is produce when certain metal are struck, this is called sonority, इसको हम क्या बोलते हैं, सोनोरिटी बोलते हैं, इसको हम सोनोरिटी बोलते हैं, ठीक है, this is called sonority. 105 पर चलते हैं। Non metal exist is liquid state at room temperature, तो यहाँ आएगा ब्रोमाइन, यहाँ पर क्या आएगा, ब्रोमाइन या ब्रोमीन भी बोलते हैं इसको। 105 हो गया। 106 पर चलते हैं। 106 हमको दिया है आयोनिक कंपाउंड आर इलेक्ट्रिकली, क्या दिया है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, ionic compounds are electrically न्यूट्रल होता है, ठीक है। 107 is bad conductor of electricity but good conductor of heat, तो डायमंड आएगा क्योंकि डायमंड इलेक्ट्रिक के लिए बैड कंडक्टर है लेकिन हीट के लिए गुड कंडक्टर आता है। 108 पर चलते हैं। Is the least reactive metal, least reactive metal कौन सा है हमारा? गोल्ड आता है स्टूडेंट। तो यहाँ आपको बेसिक सी चीज़ें हैं जो कि आपको अच्छे से मालूम है, गोल्ड आएगा। 109 पर चलते हैं। Substances form green aqueous solution, तो यहाँ आएगा F E S O four आएगा। यहाँ पर क्या आएगा आपको? F E S O four आएगा। 10 पर, 10 हमको कुछ कन्फ्यूजन वाला क्वेश्चन दिया है जो कि हमने इसको, हमको आंसर इसका नहीं मिला है स्टूडेंट, तो एक बार आप बुक से या डाइजेस्ट से ढूंढने की कोशिश कीजिएगा, मिल जाएगा वहाँ पर। 111 पर चलते हैं। When one of the metal is an alloy is mercury, the alloy is called amalgam. इसको हम क्या बोलते हैं? एमलगम बोलते हैं, ठीक है। आगे हम चलते हैं, आगे कौन सा आ गया आपका? 111 हो गया। अब हम चलते हैं 112 पर। 112 हमको क्या दिया है स्टूडेंट? 112 पर देखेंगे, the mineral form which the metal can be separated economically are called, economically are called, तो यहाँ पर आ जाएगा 112 का आएगा ओर्स। क्या आएगा ऑप्शन? ओर्स आएगा, ठीक है, क्लियर है। आगे हम चलते हैं कार्बन कंपाउंड। कार्बन कंपाउंड में हमको क्या दिया है student? Generally the boiling point of carbon compound are found to be lower than 300 degree. Generally the boiling point of carbon compound are found to be lower than 300 degree होगा। Number of electrons in valence shell of carbon is, तो यहाँ पर आ जाएगा 4 5 1 3 दिया है, तो 4 इज अ राइट ऑप्शन है। ऑक्सीजन का दिया हमको the molecular masses of carbon compound, नहीं 15 पे, there is bond between two oxygen atoms, तो यहाँ पर डबल आएगा। 16 पर चलते हैं तो the molecular masses of carbon compound range up to ten raise to, ten raise to कितना होगा? 11 होता है, 11 नहीं 12 होगा, 12 होगा, ठीक है, 12 इज अ राइट ऑप्शन है। 17 पर चलते हैं, the unsaturated hydrocarbons containing a carbon carbon double bond are called, इसको हम क्या बोलते हैं? अल्काइन बोलते हैं, अल्कीन बोलते हैं, ठीक है, जो कि ऑप्शन ए आपका राइट है, अल्कीन बोलते हैं, ठीक है, अल्कीन, अल्केन, अल्काइन, अल्कोहल, तो फर्स्ट आपका अल्कीन आएगा। 19 पर चलते हैं, the phenomenon in which compound having different structural formula have the same molecular formula is called structural isomerism, ठीक है, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म बोलते हैं, जो कि 19 का आपका आ जाएगा ऑप्शन ए राइट है। 20 पर चलते हैं, Is cyclic hydrogen, तो यहाँ आ जाएगा बेंजीन, सी ऑप्शन राइट है। 120 का बेंजीन आ जाएगा। 121 पर चलते हैं। 121 हमको क्या दिया है, in any homologous series while going in increasing order of the length there is a rise in the molecular mass of the members by 14 U आएगा। इसका क्या आएगा, 14 यू आएगा। 122 पर चलते हैं student. The general molecular formula for the homologous series of alkyne is, क्या दिया है यहाँ, अल्काइन का आएगा सी ऑप्शन राइट है। ठीक है, आपका 122 का ऑप्शन सी राइट है। 123 पर चलते हैं। एलपीजी मध्ये, एलपीजी मध्ये क्या है, is the one of the combustible component of LPG, तो यहाँ आएगा प्रोपेन आता है। ठीक है, propane. 124 at room temperature ethanol is, ethanol is क्या आ जाएगा, लिक्विड आएगा। 125 पर चलते हैं, इज कॉल्ड स्पिरिट, तो यहाँ आएगा एथेनॉल। ठीक है, यहाँ पर क्या आएगा, एथेनॉल आ जाएगा। ठीक है, आगे हम चलते हैं 126 पर। 126 हमको क्या दिया है, due to we can gather information about world wide event sitting at home, जिसके थ्रू स्टूडेंट्स आप आज इतने दूर दूर से जुड़े हुए हैं वर्ल्ड वाइड लेवल पे, वो चीज़ हमको क्या सपोर्ट करती है, उसको हम बोलते हैं इंटरनेट। उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरनेट बोलते हैं। ठीक है, आगे हमको चल देखना है 127, the first person to step on the moon. ठीक है, तो यहाँ पर आएगा नील आर्मस्ट्रॉन्ग आता है। यहाँ पर नाम क्या आएगा, 127 का नील आर्मस्ट्रॉन्ग आएगा। 128 पर चलते हैं। पहला कृत्रिम उपग्रह हा रसिया ने 1957 साली सावकाश पाठवला। ठीक है, 128 पर फर्स्ट आर्टिफिशियल सैटेलाइट के बारे में पूछा जा रहा है, तो स्पुतनिक आएगा। यहाँ पर क्या आएगा, स्पुतनिक आएगा। ठीक है, ऑप्शन सी राइट है आपका। 129 पर चलते हैं। 129 क्या दिया है, इफ द, यहाँ पर आपको दिया earth gravitation to travel to the outer space is must have minimum velocity of, velocity के बारे में है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए राइट है। 129 का ऑप्शन ए राइट है, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। 130 पर चलते हैं student. A group of student from COEP made a small satellite and sent it to the space through ISRO in 2016। इसको हमने क्या नाम दिया था, स्वयं। इसको इसरो, इसरो के ग्रुप ने नाम दिया था स्वयं। ठीक है, 131 पर चलते हैं। The astronomical objective nearest to the earth is the, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर astronomical object nearest to the earth is moon. तो यहाँ पर ऑप्शन क्या आ जाएगा आपका, moon is a right option है। इस तरह से स्टूडेंट जो आपके Science 1 के जितने आपको Mcq क्वेश्चन दिए गए थे, हमने ढूंढ के कोशिश करके आपको कंप्लीट करने की, बताने की कोशिश किया है। आपको 100% तो सपोर्ट नहीं करेगा स्टूडेंट, लेकिन कुछ तो आपको जहां कुछ नहीं मिल पा रहा था वहां पर एटलीस्ट कुछ आपको सपोर्ट मिल जाएगा। आई थिंक आपका 90% काम यहाँ से हो जाएगा। बस आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखिए, हमारे चैनल पर ऐसे ही बने रहिए। हम आपको आगे भी ऐसे ही ढूंढ ढूंढ के जानकारी देते रहेंगे, आपके स्टडी में सपोर्ट करते रहेंगे। बस आप हमारे चैनल पर सपोर्ट करते रहिए। आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।